नमस्कार मित्रों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel Job Alert Guru में। आज हम आपको बताने वाले हैं पीएम किसान योजना के अंतर्गत आठवीं किस्त वो कब तक मिल सकती है और किन किन लोगों को मिलने वाली है। सूची आप कैसे देख सकते हैं, बिल्कुल अपने मोबाइल से घर बैठे ही देख सकते हैं। साथ ही अगर आपने फॉर्म नहीं भरा है तो न्यू फॉर्म कैसे भर सकते हैं ताकि आपको आठवीं किस्त दो हज़ार रुपये मिल सके। आप सभी को बता दें कि 31 मार्च 2021 तक आठवीं किस्त आपके खाते में आने वाली है। उस आठवीं किस्त को लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा और किस तरह से आप अपने फॉर्म की स्थिति देख सकते हैं कि आपको आठवीं किस्त के अंतर्गत दो हज़ार रुपये इकतीस मार्च 2021 से पहले पहले मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। और साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कीजिए ताकि आपको योजनाओं से संबंधित हर अपडेट्स मिल सकें। साथ ही इस वीडियो को लाइक कर सपोर्ट कीजिए, अपने साथियों के साथ भी शेयर कीजिए। साथ ही में कमेंट कर बताइए क्या आपको भी लगातार जो पीएम किसान योजना की किस्तें वो मिल रही है या नहीं मिल रही है। तो आइए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं।
साथ दोस्तों हम ये भी आपको बताएंगे कि अगर आपको पैसे नहीं मिल रहे हैं तो आप ऑनलाइन कैसे अपना करेक्शन के लिए क्वेरी भेज सकते हैं। यानी कि पीएम किसान योजना के अंतर्गत एक नया ऑप्शन आ गया है। अगर आपके खाते में पैसे नहीं आ रहे हैं, किस्तें नहीं आ रही है, या फिर आपका Account number गलत जुड़ा हुआ है, या फिर आपके आधार नंबर गलत जुड़े हुए हैं, तो वो किस तरह से ऑनलाइन आप सही करवा सकते हैं। हम आपको डिटेल के साथ में ये जानकारी बताने वाले हैं। पीएम किसान योजना में हाल ही ये ऑप्शन जोड़ा गया है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पीएम किसान योजना में कितने किसान जुड़े हुए हैं। टोटल ग्यारह पॉइंट छियासठ करोड़ किसान इस योजना से जुड़े हुए हैं, यानी कि टोटल इतने किसान हैं वो रजिस्टर्ड हैं पीएम किसान योजना में। अब हम आपको दिखाते हैं कि अब तक पीएम किसान योजना के अंतर्गत कितनी किस्तें दी जा चुकी है। यानी कि केंद्र सरकार के अनुसार पीएम किसान योजना के अंतर्गत किसानों के खातों में अब तक कितनी किस्तें दी जा चुकी हैं। हालांकि हो सकता है आपके खाते में पाँचवीं किस्त आई हो, छठी किस्त आई हो या फिर चार नंबर किस्त आई हो। यहाँ पर हम आपको गवर्नमेंट डाटा के अनुसार दिखाना चाहेंगे कि यहाँ पर सातवीं किस्त सभी किसानों के खाते में पहुँच गई है, यानी कि गवर्नमेंट के अनुसार सातवीं किस्त है वो किसानों के खाते में भेज दी गई। यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना राज्य है वो सिलेक्ट कर लेना है, उसके बाद में Installment सातवां सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर लास्ट में आप डाटा देख भी ये भी सकते हैं कि आपके राज्य में कितने किसानों के खाते में पैसे नहीं आ रहे हैं, कितने किसानों के खाते में पैसे हैं वो फेल्ड हो रहे हैं, यानी कि ट्रांजैक्शन है वो फेल्ड हो रहे हैं, पैसे नहीं आ रहे हैं। ये सारी जानकारी भी आप राज्य के अनुसार यहाँ से भी देख सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने राज्य में देख सकते हैं कि कितने किसानों के खाते में पैसे आए हैं। यहाँ पर देखेंगे तो उनचास हज़ार सत्ताईस किसानों के खाते में पैसे नहीं आए, यानी कि पेमेंट है वो फेल्ड हो गया। ये उत्तर प्रदेश के हम आपको बता रहे हैं। और यहाँ पर उत्तर प्रदेश में सातवां Installment यानी कि सातवीं किस्त इतने किसानों को यहाँ पर दी जा चुकी है। अब हम आपको दिखाने वाले हैं पीएम किसान योजना के अंतर्गत आठवीं किस्त है वो कितने किसानों के खाते में आने वाली है। और ये बिल्कुल आप अपने मोबाइल से सूची देख सकेंगे कि आपके गांव में कितने किसानों के खाते में आठवीं किस्त आने वाली है। और आठवीं किस्त आपको बता दें कि 31 मार्च 21 से पहले पहले किसानों के खाते में पहुंच जाएगी। तो अगर आपने पीएम किसान योजना में रजिस्टर नहीं किया तो आज ही रजिस्टर्ड करें और आठवीं किस्त के रूप में दो हज़ार रुपये का लाभ प्राप्त करें। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना स्टेटस बेनिफिशियरी लिस्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना राज्य सेलेक्ट कर लेना है या फिर जिस राज्य की आप सूची देखना चाहते हैं, जिस गांव की सूची देखना चाहते हैं उसे आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर सबसे पहले राज्य सेलेक्ट करेंगे। राज्य सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, यानी कि आपका ज़िला कौन सा वो ज़िला सेलेक्ट करेंगे। ज़िला सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आपको ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना है, आपका जो भी ब्लॉक है या फिर आप जिस ब्लॉक की सूची देखना चाहें सब डिस्ट्रिक्ट वो सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका सब डिस्ट्रिक्ट है। और उसके बाद में इस तरह से ब्लॉक और विलेज सेलेक्ट कर लेना है। तो ये जानकारी आपको सही सही यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद में गेट रिपोर्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही साथियों आप गेट रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे तो आप ये देख सकते हैं कि आपके गांव की सूची है वो आपके सामने आ जाएगी। साथ ही यहाँ से ये भी पता चलेगा कि आपके गांव से कितने लोगों ने पीएम किसान योजना के अंतर्गत फॉर्म भरा है और यहाँ पर जिनका नाम है उनको आठवीं किस्त मिलेगी, यानी कि पीएम किसान योजना की आठवीं किस्त दो हज़ार रुपये वो 31 मार्च 2021 से पहले पहले दी जाएगी। तो इस तरह से आप अपने गांव की भी सूची देख सकते हैं कि आपके गांव में कितने लोगों को आठवीं किस्त है वो 31 मार्च 2021 से पहले पहले मिलने वाली है। तो यहाँ पर अगर हम आपको दिखाना चाहेंगे तो इस गांव में टोटल जो रजिस्टर्ड किसान है वो सात सौ छियालीस है और इन सात सौ छियालीस के खाते में दो दो हज़ार रुपये वो इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले आ जाएंगे। अब हम आपको ये भी दिखाएंगे आगे कि आप ये कैसे पता कर सकते हैं कि पीएम किसान योजना का जो पैसा आपके खाते में आ रहा है वो कौन से खाते में आ रहा है। आपको हम दिखाना चाहेंगे आप अपने Account number किस तरह से देख सकते हैं। तो यहाँ पर अपने गांव की आठवीं किस्त मिलने वाले किसानों की सूची देखना चाहते हैं तो इस तरह से आप ये अपने मोबाइल से ही देख सकते हैं। और अब हम आपको दिखाने वाले हैं कि अगर आपके पीएम किसान योजना में जो फॉर्म भरा था उसमें खाता नंबर गलत है, आधार नंबर गलत है या फिर सही करवाना चाहते हैं, या फिर अगर आपके खाते में पैसे नहीं आ रहे हैं, आपका जो फॉर्म भरा था वो पेंडिंग है, तो किस तरह से कहाँ से ये सही करवा सकते हैं, इसके लिए आप ऑनलाइन क्वेरी कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक लास्ट में ऑप्शन मिलेगा हेल्प डेस्क, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं हेल्प डेस्क यहाँ पर मिल गया है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही साथियों आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने पेज ओपन होगा। यहाँ पर दो ऑप्शन होंगे, register query, now the query status, यानी कि पहले वाला ऑप्शन है आप यहाँ से क्वेरी रजिस्टर्ड कर सकते हैं। अगर आपने पहले से रजिस्टर्ड कर रखी है तो आप उसका स्टेटस देख सकते हैं, यानी कि स्थिति है वो देख सकते हैं। हम चाहते हैं कि हमारा क्वेरी है वो रजिस्टर्ड करना है। यहाँ पर आप आधार नंबर, Account number और मोबाइल नंबर तीनों में से एक को यहाँ पर आपको टाइप करना है और गेट डिटेल पर क्लिक कर देना है। चलिए हम आपको बता दें, ज़्यादातर जो मोबाइल नंबर याद रहते हैं तो मोबाइल नंबर टाइप करते हैं और गेट रिपोर्ट पर क्लिक करते हैं तो क्या शो होता है, यानी कि उसके बाद में आपको क्या करना होता है। गेट डिटेल पर क्लिक करने के बाद में इस तरह से आपके सामने आपकी डिटेल है वो आ जाएगी। यहाँ पर आपके Account number भी साफ साफ दिखाए जाएंगे, यानी कि ये आपकी जो दो दो हज़ार रुपये किस्तें जा रही है वो कौन से अकाउंट में जा रहे हैं, साथ में आपकी यहाँ पर पूरी डिटेल है वो दिखाई देगी। तो यहाँ पर यह भी देख सकते हैं कि आपने जो फॉर्म भरा था बेनिफिशियरी जो स्टेटस है वो एक्टिव है, इनएक्टिव नहीं है। आपका यहाँ पर पूरा डिटेल भी रहेगा, आपके खाते में कौन सी किस्त कब आई थी ये भी यहाँ पर डेट दी गई है। और साथ ही अब आता है मेन पॉइंट, यानी कि एक क्वेरी फॉर्म है। आप अगर देखना चाहें तो इस तरह से इस क्वेरी फॉर्म को देख सकते हैं। यहाँ पर है ग्रीवेंस टाइप, यानी कि आप जो क्वेरी रजिस्टर्ड कर रहे हैं वो किस टाइप की है। Account number is not correct, यानी कि आपके Account number सही नहीं है तो आपको ये सिलेक्ट कर लेना है। Online application is pending for approval, आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो पेंडिंग Approval नहीं हो रहा है तो दो नंबर। Installment not received, यानी कि आपके खाते में पैसे नहीं आ रहे हैं तो चार नंबर सेलेक्ट करेंगे। अगर Tansaction Failed दिखा रहा है तो आपको पाँच नंबर सेलेक्ट कर लेना है। Problem in Aadhaar Correction, आपके आधार कार्ड में कोई करेक्शन है तो आप ये ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अगर आपके आधार कार्ड में या फिर Gender से संबंधित कोई प्रॉब्लम हो रही है, दिक्कत आ रही है, तो यहाँ से आपको ये लास्ट वाला सेलेक्ट कर लेना है। हम यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर दिखाते हैं कि मान लीजिए हमारे खाते में पैसे हैं वो आ नहीं रहे हैं, यानी कि Installment not received, यानी कि हमें किस्तें हैं वो नहीं मिल रही है। यहाँ पर आपको कुछ टाइप करना होगा और ये आप हिंदी इंग्लिश दोनों में टाइप कर सकते हैं। जो भी आपकी प्रॉब्लम है वो आपको यहाँ पर टाइप करना है। ये इमेज कोड यहाँ पर चार प्लस एक या फिर जो भी आपके पास कोड है उसे माइनस प्लस करके यहाँ पर टाइप करना है और सबमिट कर देना है। जैसे ही साथियों आप सबमिट कर देंगे तो आपके पास मैसेज में एक क्वेरी नंबर आएगा। क्वेरी नंबर जैसे ही आपके पास आ जाता है तो उसके बाद में नाउ द क्वेरी स्टेटस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से क्वेरी आईडी आपको टाइप कर देना है। अन्यथा आप आधार नंबर टाइप करना चाहें तो कर सकते हैं, Account number टाइप करना चाहें तो कर सकते हैं, मोबाइल नंबर टाइप करना चाहें तो कर सकते हैं और गेट डिटेल पर क्लिक करके ये जान सकते हैं कि आपके खाते में पैसे क्यों नहीं आ रहे हैं। तो यहाँ पर आपके आधार नंबर सही नहीं है, Account number सही नहीं है, आपके खाते में पैसे नहीं आ रहे हैं, अगर पेंडिंग है, Approval नहीं हो रहा है, तो यहाँ से आप ऑनलाइन है वो रजिस्टर्ड कर सकते हैं अपनी शिकायत को। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आज का वीडियो हमारा ये पसंद आया होगा, आपके समझ में आया होगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और पीएम किसान योजना की आठवीं किस्त वो इकतीस मार्च से पहले पहले आपके खाते में आ जाएगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद साथियों, Thanks for Watching. आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान।